आपको मार्केट जैसा पिज़्ज़ा बनाने के दो तरीके बताऊँगा। एक हम बिना ओवन से पिज़्ज़ा बनाएँगे और दूसरा ओवन में पिज़्ज़ा कैसे बनाया जाता है, कितने टेम्परेचर में आपने इसको बेक करना है वो भी बताने वाला हूँ। और घर पर अगर आपके पास ओवन नहीं है तो बिना ओवन से भी आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको pizza बेस बनाना सिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने पाँच सौ ग्राम मैदा लिया है। इसके साथ में एक छोटा चम्मच हम चीनी लेंगे और एक बड़ा चम्मच मैंने ईस्ट लिया है। ईस्ट का जो वेट है यहाँ पे दस ग्राम है और चीनी का वेट जो है वो पाँच ग्राम है। और एक छोटा चम्मच यहाँ मैंने नमक लिया है और तीन बड़े चम्मच यहाँ पे हम ऑलिव ऑयल का यूज़ करेंगे। ऑलिव ऑयल का जो वेट है वो 50 ग्राम है। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल ना हो, आप किसी भी वेजिटेबल ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और 200 सौ मैंने यहाँ पे पानी लिया है। सबसे पहला काम आपने क्या करना है, जो ईस्ट है उसमें आपने चीनी डाल देनी है और इसमें आपने 100 एमएल गुनगुना पानी ऐड करना है। तो टोटल जो पानी का यूज़ करना है वो 300 सौ पानी का यूज़ करना है 500 ग्राम मैदे का डो लगाने के लिए। चीनी, ईस्ट और पानी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसको ना कवर करके पाँच से सात मिनट तक छोड़ दीजिए ताकि जल्दी से एक्टिवेट हो जाए। तो ये देखिए, ईस्ट में अच्छे बबल्स आ चुके हैं और ईस्ट अच्छी तरह से यहाँ पे एक्टिवेट हो चुकी है। इसके बाद आपने एक बड़ा बाउल लेना है, उसमें मैदा ऐड कर देना है। मैदे के साथ में आपने इसमें नमक भी ऐड कर देना है। मैदे और नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। नमक हम तो डालते हैं ताकि जो pizza बेस है वो खाने में फीका ना लगे। तो ये देखिए, अच्छे से मिक्स कर लिया। इसके बाद आपने इसमें ना एक्टिवेट की हुई ईस्ट ऐड कर देनी है और साथ में आप इसमें पानी भी ऐड कर दीजिए। तो टोटल यहाँ पे मैंने 300 सौ पानी ऐड किया है और अच्छी तरह से पानी को ना मैदे के साथ मिक्स कर लेते हैं। जो डो रहेगा वो सॉफ्ट डो रहेगा, ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है आपने इसका, ठीक है। ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मैदे को मिक्स कर लिया है। अब इसके बाद आपने इसमें ना ऑयल डालना शुरू करना है, क्योंकि जब आप मैदा गूंदते हैं तो ये ना बॉल से चिपकना शुरू हो जाता है। तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऑयल डालते जाइए और आपने मैदे को कम से कम पाँच से छः मिनट तक गूंद लेना है ताकि हमारा जो डो है वो अच्छे से सेट हो जाए। अगर आपके पास डो मशीन हो छोटे वाली, आप उसमें भी पिज़्ज़ा डो लगा के तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए मैदे को यहाँ पे मैंने पाँच से छः मिनट तक अच्छी तरह से गूंद लिया है। इसके बाद इसको इकट्ठा कर लेते हैं और इसको आपने रेस्ट देना है, इसको आपने फर्मेंट करने के लिए छोड़ देना है। तो इसको किसी दूसरे बॉल में रख देते हैं। ये देखिए थोड़ा सा ऑयल बच गया था, तो सबसे पहले आपने बॉल के साइडों में ना ऑयल लगा देना है ताकि हमारा जो डो है जब फर्मेंट हो तो बॉल के साथ ना चिपके। और इस तरह से इसको रख दीजिए। ऊपर से आपने इसको कवर कर देना है, किसी प्लेट से या क्लीन फॉइल से कवर कर दीजिए। पैंतालीस मिनट का आपने इसको रेस्ट देना है। पैंतालीस मिनट हो चुके हैं और देख सकते हैं हमारा जो डो है अच्छी तरह से फूल चुका है। जो जितना डो लगाया था उससे ये डबल हो चुका है। तो पिज़्ज़ा डो कभी भी लगाना है, इस तरह से आप डो लगाइए, आपके pizza बेस एकदम परफेक्ट बनेंगे और इसमें अच्छी जाली भी आएगी। ये देखिए कितने अच्छी डो में हमारी जाली आ चुकी है। इसके बाद डो को दोबारा से आपने इकट्ठा कर लेना है। ये देखिए इस तरह से गूंदना नहीं है, सिर्फ इसको इकट्ठा कर लीजिए। और इसके बाद आपने इसके पेड़े बनाने हैं। तो पेड़े इसके ना आप अपने हिसाब से छोटे बड़े बना सकते हैं। हम जो इसके पेड़े बनाते हैं 120 ग्राम का पेड़ा बनाते हैं। देखिए इस तरह से रोल कर लीजिए। रोल करने के बाद आप चाकू से इसको ना काट लीजिए। चाकू से काटने से क्या होगा, डो जो है हाथों से नहीं चिपकेगा। और इसका आपको वेट दिखा देता हूँ। यहाँ पे वेटिंग मशीन है, 120 ग्राम का यहाँ मैंने पेड़ा बनाया है। आप 90 ग्राम का बना सकते हैं, 100 ग्राम का बना सकते हैं। अगर आप जंबो पिज़्ज़ा बना रहे हैं तो 160-70 ग्राम का पेड़ा भी बना सकते हैं। और पेड़े को इस तरह से इकट्ठा कर लेना है। इकट्ठा करने के बाद इसको ना राउंड कर लीजिए।
अब आपने पेड़ों को भी रेस्ट देना होता है तो पेड़ों को आप एक ट्रे में रख दीजिए। ट्रे के नीचे हल्का सा ऑयल लगा लेना है, ऊपर से कवर करके कम से कम 10 मिनट का इनको रेस्ट दीजिए। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद पेड़े जो है थोड़े से फूलना यहाँ पे शुरू हो चुके हैं। इसके बाद आपने एक पेड़ा लेना है और उसका pizza बेस बना के दिखाता हूँ कैसे आपने इसका pizza बेस बनाना है। तो एक टेबल के ऊपर हल्का सा सूखा मैदा डस्ट कीजिए ताकि जब हम इसको ना बेलन से बेलेंगे ये टेबल से ना चिपके। और थोड़ा सा आपने इसको बड़ा कर लेना हाथों से और बिल्कुल देखिए सॉफ्ट हैंड से आपने इसको बेलना यहाँ पे। डो हमारा सॉफ्ट होता है तो इसको बेलने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने pizza बेस को देखिए बेल लिया है। इसके बाद आपने इसमें होल करने हैं ताकि जब हम इसको बेक करें तो ये फूले ना। तो इस तरह से देखिए आप इसमें ना होल कर लीजिए। और एक बात, अगर आप मोटा स्पंजी pizza खाना पसंद करते हैं तो आपने छोटे साइज़ में pizza बेस बनाने हैं। और इसके बाद आप इसमें ना फोक से भी इस तरह से होल यहाँ पे कर सकते हैं। फोक तो हर घर में मिल ही जाते हैं। और इसके बाद आपने pizza बेस को उठाना है, थोड़ा सा हाथों के ऊपर आप इसको घुमा लीजिए ताकि इसके बाद जो सूखा मैदा लगा होगा ना वो पूरी तरह से निकल जाए। और इसके बाद आपको ना pizza बेस की यहाँ पे जाली चाहिए होगी। अगर आपके पास जाली ना हो, आप स्टील की प्लेट का यूज़ भी कर सकते हैं pizza बेस बनाने के लिए। और ये देखिए pizza बेस को यहाँ मैंने रख दिया जाली के ऊपर। इसके बाद आपने इनको ना पंद्रह मिनट का रेस्ट देना है ताकि इनमें थोड़ा स्पंज आ जाए, थोड़े से ये फूल जाए। तो इनको किसी गीले कपड़े से या ट्रे से कवर करके पंद्रह मिनट तक छोड़ दीजिए। यहाँ पे मैं आपको कढ़ाई में pizza बना के दिखाऊँगा। तो एक कढ़ाई में आपने नमक डाल देना है और बीच में आप ना कोई भी कटोरी रख दीजिए या कुकर का स्टैंड आता है वो रख दीजिए। ऊपर इस तरह से आपने ना pizza बेस रख देना है। गैस की फ्लेम नहीं चलानी है, इसको सिर्फ आप ना यहाँ पे भी पंद्रह मिनट का रेस्ट दे सकते हैं। देखिए pizza बेस में अच्छा स्पंज आ चुका है। इसके बाद आप गैस की फ्लेम चालू कर दीजिए और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। ऊपर से कवर करके इसको ना 10 मिनट तक पकने दीजिए मीडियम फ्लेम में। और लोहे की कढ़ाई का यूज़ कीजिएगा। और ओवन में पका रहे हैं 170 डिग्री टेम्परेचर रखना है और आपने इनको 6 मिनट तक बेक करना है 170 डिग्री टेम्परेचर में। इतनी देर में अच्छी तरह से पक जाते हैं। देखिए छः मिनट तक मैंने इनको बेक कर लिया है। इसके बाद आप इनको ना ओवन से निकाल लीजिए। और जो pizza बेस हमने कढ़ाई में रखा था बेक करने के लिए उसको भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए उसके भी साइडों में कलर यहाँ पे आ चुका है। तो इसको मैंने 10 मिनट तक यहाँ पे कढ़ाई में बेक किया है। नमक से क्या होता है, एक तो कढ़ाई जलती नहीं है और दूसरा टेम्परेचर बना रहता है, तब कढ़ाई में नमक डालते हैं। अभी आपको दिखाता हूँ, ये देखिए नीचे से अच्छा सॉफ्ट और स्पंजी हमारा pizza बेस बना है और ऊपर से भी अच्छा सॉफ्ट है। और इसका जो ओवन में पकाए हैं वो भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे हमारे pizza बेस बन चुके हैं। इनको अपना स्टोर भी कर सकते हैं, आठ से दस दिन तक ये फ्रिज में ख़राब भी नहीं होते हैं। तो इनको स्टोर करना हो कवर करके स्टोर कीजिए। अब इनके ऊपर हम सॉस लगाएंगे। पहले अपने साइडों में बटर लगाना है, नहीं तो जब हम pizza को बेक करते हैं साइडें ना जल जाती हैं, हार्ड हो जाती हैं। और इसके बाद आप इसके ऊपर pizza सॉस लगा लीजिए। pizza सॉस की रेसिपी जो है चैनल पर अपलोड है, आप देख के सीख सकते हैं।
और फिर आपने टॉपिंग डालनी है तो सबसे पहले आप इसके ऊपर चीज़ डालिए। चीज़ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं, कम चीज़ खाते हैं तो कम डालिए। और यहाँ पे जो चीज़ का यूज़ किया जाता है वो मोज़रेला चीज़ का यूज़ किया जाता है। इसके बाद आपने इसके ऊपर वेजिटेबल डालनी है तो यहाँ मैं क्यूब कटिंग में वेजिटेबल डाल रहा हूँ। आप चाहें यहाँ पे जूलियन कटिंग में सब्जियाँ डाल सकते हैं, कॉर्न डालना चाहे कॉर्न भी डाल सकते हैं। तो तीनों प्रकार की मेरे पास शिमला मिर्च है, उनको मैंने देखिए डाल दिया है। थोड़ा सा प्याज भी डालते हैं, आप मशरूम भी डाल सकते हैं इसमें डालना चाहें। और थोड़ा सा आपने ऊपर से नमक स्प्रिंकल करना है, थोड़ा से आप ऊपर से ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर दीजिए। चिली फ्लेक्स अगर स्पाइसी खाना चाहते हैं थोड़े से चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। और फिर हल्का सा आपने ऊपर से चीज़ डालना है, थोड़ी सी सब्जियां उनको आपने हल्का सा कवर कर देना है। इसके बाद आपने इसको फिर से बेक करना है। तो बेक करने के लिए दोबारा से इसको जाली के ऊपर रखिए या प्लेट है तो प्लेट में रखिए। और वैसे ही कढ़ाई को अच्छी तरह से पहले आपने दो मिनट तक ना थोड़ा सा गर्म कर लेना है ताकि इसमें अच्छा टेम्परेचर बन जाए। तो दोनों ही तरीके बताऊंगा कैसे आपने ओवन में बेक करना है। देखिए कढ़ाई में अच्छा टेम्परेचर बन चुका है। इसके बाद Pizza बेस को उठा के ना सेंटर में इस तरह से रख दीजिए कटोरी के ऊपर और इसको आप ना कम से कम आठ से दस मिनट तक पकने दीजिए। इतनी देर में चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और ओवन में आपने 170 डिग्री में छः मिनट तक इसको बेक करना है। और यहाँ पे देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। अब कढ़ाई में ना एक अच्छा कलर नहीं आता है चीज़ के ऊपर, बट इस तरह से चीज़ मेल्ट हो गया, अच्छे से गर्म हो जाए तो इसको आप खा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। और ओवन में देखिए कितना अच्छा कलर आ जाता है। तो इसके बाद आप इसके ना पीसेस कीजिए, छोटे पीसेस करना चाहें छोटे कर सकते हैं, बड़े पीसेस करना चाहें बड़े पीसेस करके आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते अगले नए वीडियो के साथ। Thank you.